नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर हरिनिवास। चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti और प्लेलिस्ट है भक्त भक्ति भगवान। ये एक अंतिम वीडियो विशिष्ट प्रकार की भक्ति की कथा आज आपको सुनाते हैं। चंड नाम का एक भील है, जंगल में उसका काम शिकार करने जाना, पशु पक्षियों का शिकार करना, अपने भोजन की व्यवस्था करना। वहीं एक शिवालय है पुराना टूटा फटा सा, जहाँ कोई ना तो पूजा के लिए आता है ना किसी कार्य के लिए आता है। नित्य प्रति थक जाता है तो वहीं आराम करता है। अचानक एक दिन उसकी नजर वहाँ जो शिवलिंग है उसके ऊपर पड़ी। जैसे स्वयं भोलेनाथ उससे कह रहे हैं कि अरे भील, तू मुझे यहाँ से ले चल, मैं यहाँ बिल्कुल अकेला पड़ा हुआ हूँ, तू मेरी जैसे बने वैसे पूजा वूजा किया करना, मैं तेरी सारी कामनाएँ सिद्ध कर दूँगा। अचानक भील को जैसे प्रेरणा मिली और उसने ये तय किया कि देखो इस मंदिर में तो कोई आता जाता नहीं, इस मूर्ति को अगर मैं मेरे साथ घर ले जाऊँ तो नित्य प्रति इसकी सेवा पूजा करूँगा, लेकिन मुझे तो सेवा पूजा आती नहीं है, क्या करना, कैसे करना, क्या नहीं करना, मुझे तो कुछ पता नहीं है। तो एक शिव भक्त पंडित जी थे, उनके पास पहुँच गए। तो उनने कहा कि चिता की भस्म का लेप करते हैं, ऐसे स्नान करवाते हैं, उसके बाद ऐसे फूल चढ़ाते हैं, इनको धतूरे वगैरह के फूल ज़्यादा अच्छे लगते हैं। सारा विधि विधान शिव पूजन का उनको बता दिया। अब तो उसने मन बना लिया कि इस शिवलिंग को अपने घर ले जाऊँगा, लेके आ गया घर पे। अब नित्य प्रति वही नियम बिल्कुल। देखिए ये बड़ी विडंबना है, जो लोग श्रेष्ठ होते हैं, उच्च वर्णी होते हैं, मैं पढ़े लिखे होने की बात कर रहा हूं, वो हर बात में कंप्रोमाइज कर लेते हैं। पूजा में भी कंप्रोमाइज कर लेंगे, चलो आज ये नहीं तो इसी से कर लेंगे, ये भी नहीं तो ऐसे ही कर लेंगे, अरे लास्ट में मानसिक पूजा ही कर लेंगे। लेकिन ये ऐसा भक्त नहीं है। इसको तो पंडित जी ने जो बता दिया, ये ये ऐसे ऐसे होना चाहिए, उसको वो वो बिल्कुल वैसे ही करना है, क्योंकि उसमें कोई भी छूट छाट, इससे भगवान को दुख होगा, भगवान को आनंद नहीं आएगा, और वैसा कोई काम नहीं कर सकते हैं।
कहीं से भी चिता की भस्म लाना, नित्य प्रति भगवान का भोग लगाना, उनको स्नान वगैरह करवाना, तैयार करना, ये नित्य का नियम बन गया है उस भील का। एक दिन की बात है कि बड़ी जोरदार बारिश हुई और संयोग ऐसे कि वो चिता की भस्म जो भर के ले आता था, उसी दिन वो चिता की भस्म भी खत्म हो गई। बरसात इतनी अधिक है, कहीं से भी चिता की भस्म उसको प्राप्त नहीं होती है। घर वापस आया, बड़ा दुखी है। उसकी पत्नी पूछती है, क्या हुआ स्वामी? अरे बताओ तो सही, कारण क्या, आप दुखी क्यों हो? तो उसने कहा कि देखो, पूजा करनी है, लेकिन मैं कहाँ तक घूम के आ गया हूँ, दस दस कोस तक जाके आया हूँ, पर कहीं से मुझे भस्म नहीं मिली है, चिता की भस्म ही नहीं मिली। अब बिना चिता की भस्म के ये पूजा कैसे होगी, और पूजा नहीं होगी तब तक तो मैं कुछ खा भी नहीं सकता हूँ। अब तो नहाने जाने का मन भी नहीं हो रहा है। तो भीलनी कहती कि क्या बात करते हो, आप स्नान करके आओ, मैं चिता की भस्म का इंतजार करता हूँ। भील ने कहा, अरे मैं कहां कहां घूम के आया, तुम कहां से इंतजाम कर दोगे? बोलो आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, आप खाली स्नान करके आओ। उससे पहले ये जो शिवलिंग है ना, ये जो घर के बाहर पीपल का पेड़ है, यहां इसके नीचे इसको रख दो, घर के अंदर इसको नहीं रखो। उसने कहा कि आज तो तुम अजीब बात कर रही हो, हमेशा तो घर में रहते थे, आज तुम बाहर निकालने की बात कर रहे हो। बोले नहीं, आप स्नान करके आओ, मैं बताती हूं आपको। वो स्नान करके आया तो बोला कहां से मिलेगी भस्म चिता की? बोले देखो भगवान तो बाहर निकल गए हैं, वो पीपल के नीचे विराजमान हैं, मैं इस कुटिया में अपनी में लगा देती हूं आग, और उसी में मैं भी जल के भस्म हो जाऊंगी, मेरी चिता की भस्म मिल जाएगी, उससे आपकी पूजा सफल हो जाएगी और भगवान भी प्रसन्न रहेंगे। अब तो वो भील जो है बड़े विचार में पड़ जाता है, भाई जितनी सहजता से हम वन में जाकर के प्राणियों को मारते हैं, उनका शिकार करते हैं, बिल्कुल उतनी ही सहजता से भीलन क्या कह रही है कि मैं अभी बस इस चिता में जल जाती हूं और आपको चिता की भस्म मिल जाएगी। भील की समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या कहे, फिर भी अपनी पत्नी से कहता है कि देखो जीवन में कोई भी सुख हो, कोई भी साधन हो, कोई भी सामग्री हो, उसके आनंद के लिए शरीर का होना बहुत ज़रूरी है। तुम इस प्रकार से अगर अपने शरीर का परित्याग कर दोगी, देखो, स्वामी मुझे ये सब मत सिखाओ। मुझे पता है कि आप मेरे स्वामी हो और शिव आपके इष्ट हैं। अगर इष्ट की आराधना नहीं हो रही है तो मेरे स्वामी प्रसन्न नहीं हो पा रहे हैं। अगर मेरे स्वामी प्रसन्न नहीं हो रहे हैं तो मेरा जीवन निरर्थक है। आप स्नान करके आओ, तब तक मैं पूरी तैयारी कर दूँगी। भील ने बड़ी समझाने की कोशिश की है, लेकिन वो भीलनी कहती है कि आपका धर्म नष्ट नहीं होना चाहिए। आपने जो प्रतिज्ञा की, आपने जो नियम बनाए, वो नियम नष्ट नहीं होना चाहिए। मैं आज मर भी जाऊँगी ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आज नहीं कल तो मरना ही है। हर व्यक्ति को मरना होता है, जिसका जन्म हुआ उसकी मृत्यु निश्चित है। और जहाँ तक प्रश्न है इस कुटिया का, अरे कुटिया तो आप दो घंटे में दूसरी बना लोगे। भील की समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन जब भील ने उसको स्नान करने के लिए भेज दिया है तो स्नान करने गया है। भीलनी ने स्वयं भी स्नान किया है और उसके बाद उस कुटिया में आग लगा करके प्रवेश कर जाती है। भील खड़ा खड़ा देख रहा है। थोड़ी देर बाद उसने उसकी चिता की भस्म को थोड़ा ठंडा किया और शिव की जब उसने पूजा प्रारंभ की है तो आज उसकी आँखों में से आंसुओं की धार नहीं रुक रही है। क्योंकि हमेशा जब वो पूजा किया करता था ना तो भिलनी उसके बगल में हुआ करती थी। आज तो भिलनी की राख हाथ में रह गई है। लेकिन शिव की आराधना में इसीलिए तो पत्नी ने अपने प्राणों का परित्याग किया है। वो और भी श्रद्धा, और भी अधिक मनोयोग के साथ में पूजा कर रहा है। बस खाली इतना है कि आज उसकी भावना में पत्नी बाजू में न होने के कारण जो भाव आया है, वो भाव अत्यंत द्रवित कर देने वाला है। स्वयं भोलेनाथ भी द्रवित हो उठे हैं। आरती का समय हुआ, उसने आरती की। आरती करने के बाद नित्य प्रति अपनी पत्नी के साथ भोलेनाथ की मूर्ति के सामने वो नृत्य किया करता है कि भोलेनाथ को नृत्य अत्यंत प्रिय है। आज जब नृत्य करने के लिए खड़ा हुआ है तो अकेला है। एक नृत्य का स्टेप करके जैसे ही गोल घूमता है, बगल में उसको अपनी पत्नी दिखाई देती है।
पत्नी को देखते ही अत्यंत आनंद में आकर के भील उसको भेंटता है और उससे कहता है, ये मैं स्वप्न देख रहा हूँ या ये हकीकत है? वो कहती है, स्वामी जी बिल्कुल हकीकत है। अरे तुम तो चिता में जल गई थी, तुम्हारी चिता की भस्म से तो मैंने अभी भोलेनाथ का अभिषेक किया है। बोली, मुझे तो याद ही नहीं है कि मैं चिता में जल गई थी। मुझे तो सिर्फ इतना याद है कि आपको चिता की भस्म चाहिए थी और आप स्नान करने गए, आप स्नान करके आए हो, आपने भोलेनाथ की पूजा की, तो मैंने भी सोचा कि मैं भी चलती हूं, आरती का समय हो गया है, तो नित्य प्रति की तरह आपके साथ आरती कर लूं। अब तो वो कभी भोलेनाथ की प्रतिमा की तरफ देखता है, कभी पत्नी की तरफ देखता है, कभी वो जली हुई कुटिया की तरफ देखता है कि इसी कुटिया में जल के ये भस्म हुई है। वो समझ जाता है कि ये प्रभु की माया है। इतनी देर में कैलाश पर्वत से स्वयं भोलेनाथ के पार्षद आते हैं और उनसे कहते हैं कि आपकी भक्ति से प्रभु अत्यंत प्रसन्न है, आपको शिव के पार्षदों में स्थान मिला है, आप हमारे साथ कैलाश चलिए। और इस प्रकार से वो चंड नाम का जो भील है वो शिव के पार्षदों में स्थान प्राप्त करता है। उसकी प्रेममयी पत्नी, जिसके लिए शरीर का कोई मूल्य नहीं है, मूल्य है तो अपने पति की नियम का और भोलेनाथ की भक्ति का, वो भी शिवलोक में अपने पति के साथ जाती है और हमेशा के लिए इस संसार के बंधन से ऐसे भक्त जो मुक्त हो जाया करते हैं, ऐसे वो मुक्त हो जाती है। तो भैया, जीवन में भक्ति करने वाले ये नहीं देखते हैं कि कहां पे कितना लाभ है और कहां पे कितनी हानि है। उन्हें तो सिर्फ प्रभु की भक्ति दिखाई देती है। फिर ना तो उनको धन की चिंता होती है, ना उनको तन की चिंता होती है, और मन तो उनका हमेशा प्रभु में रमा रहता है। धन्यवाद। मैं हूं डॉक्टर hariniwas। भक्त, भक्ति और भगवान, इसमें जो वीडियो आपके सम्मुख प्रस्तुत किए हैं वो आपको अत्यधिक आनंद देने वाले हैं। अगर आप उनको सुनेंगे तो प्रभु में अवश्य आपकी श्रद्धा और भक्ति बढ़ेगी। धन्यवाद।